हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? तो देखिए अपने करते हैं आज की क्लास स्टार्ट बिल्कुल नए टॉपिक के साथ। चैप्टर नंबर दो चल रहा था, गाउस के नियम व इसके अनुप्रयोग, और इसमें अपने करेंगे आज के जो टॉपिक हैं वो मेन टॉपिक आता है इस चैप्टर का, गाउस का नियम। और दूसरा जो टॉपिक है वो आता है कूलाम के नियम से गाउस के नियम का सत्यापन। देखिए जो गाउस का नियम है ये छोटे क्वेश्चन में इसका क्वेश्चन पक्का आता है हर एक बार, ठीक है। और कूलाम के नियम से गाउस के नियम का सत्यापन, ये क्वेश्चन भी दो बार आ चुका है बोर्ड के पेपर में। तो दोनों ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, दोनों को अपने समझने की ट्राई करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए प्यारे बच्चों, अपना जो टॉपिक है वो है गाउस का नियम, गॉस लॉ, ठीक है। कई बुक्स में आपको गॉस लिखा हुआ मिलेगा, गै और गा और स और ऊपर ओ वाला, ठीक है। तो गॉस लिखा वो एक ही बात है, गाउस बोलो या गॉस बोलो वो एक ही बात है। तो देखो गाउस का नियम अपने को क्या बताता है। गाउस एक साइंटिस्ट का नाम है और उन्होंने एक नियम दिया था। वो नियम क्या था कि गाउस का नियम किसी बंद पृष्ठ में स्थित आवेश और उस बंद पृष्ठ से संबद्ध विद्युत फ्लक्स में संबंध बताता है। अब देखो एक तो किसमें क्या क्या होना चाहिए गाउस के नियम में, सबसे पहले बंद पृष्ठ, कोई एक बंद पृष्ठ होना चाहिए अपने पास। तो आपको मैंने बताया था कि पृष्ठ कैसा होता है, जैसे टू डी होता है मान लो, तो ये पृष्ठ तो क्या हुआ है, खुला हुआ है, ठीक है ना। क्या है ये खुला हुआ पृष्ठ है। अब इसको बंद कैसे कर सकते हो आप, या तो इस पृष्ठ से क्या बना दो, कोई घन बना दो, घनाभ बना दो, मतलब इस टू डी आकृति को किसी ना किसी थ्री डी में बदल दो। जैसे आपके पास खोखला गोला होता है, तो खोखला गोले का ओनली क्या होता है, पृष्ठ ही होता है, अंदर तो उसके कुछ ही नहीं होता। तो मतलब वो किससे मिलकर बना होता है, पृष्ठ से बना होता है। मतलब ऐसा कोई टू डी पृष्ठ होता है, मतलब जैसे चादर होती है लोहे की, तो लोहे की चादर से आप कोई बॉक्स बना सकते हो ना, तो वो बॉक्स कैसा होता है, थ्री डी होता है। तो वही चीज़ है कि गाउस का नियम एक बंद पृष्ठ के लिए लगता है कि पहली चीज़ क्या होनी चाहिए, आपका जो पृष्ठ है वो बिल्कुल बंद होना चाहिए। और उसमें क्या होता है, अगर बंद पृष्ठ में कोई आवेश पड़ा हो तो इस बंद पृष्ठ में जो आवेश होता है वो आवेश और उस बंद पृष्ठ से संबद्ध विद्युत फ्लक्स में संबंध बताता है, मतलब फाई में संबंध बताता है। अब संबद्ध विद्युत फ्लक्स क्या होता है ये अपने आगे पढ़ेंगे, इसी में आएगा संबद्ध विद्युत फ्लक्स। तो आप ये याद रखो कि जो गाउस का नियम है वो अपने को फाई और क्यू में संबंध बताता है, यानी कि किसी बंद पृष्ठ में जो आवेश स्थित होता है और उससे जो गुजरने वाला फ्लक्स होता है, ठीक है, उसमें क्या बताता है, संबंध बताता है। अब इसके आ जाते हैं अपने स्टेटमेंट पर जो इसका कथन है। तो देखो कथन क्या कहता है गाउस के नियम का, कि इस नियम के अनुसार किसी विद्युत क्षेत्र में स्थित काल्पनिक बंद पृष्ठ से विद्युत फ्लक्स का मान से संबद्ध विद्युत फ्लक्स का मान उस बंद पृष्ठ में परिबद्ध कुल आवेशों के बीजगणितीय योग और निर्वात की विद्युतशीलता के अनुपात के समान होता है। तो ये है कहानी सारी। तो कहानी बिल्कुल समझ में नहीं आई आपको।
तो देखो गाउस के नियम को याद करने का क्या तरीका है कि आप पहले इसकी इक्वेशन याद करो, ठीक है। ये गाउस का नियम, अब देखो जो अपने कहानी पढ़ी है ना, वो देखो क्या बताती है अपने को कि मान लो कोई बंद पृष्ठ है ऐसे, जैसे गोलाकार बंद पृष्ठ है, इसमें एक आवेश पड़ा हुआ है, क्यू आवेश है, और ये जो गोलाकार पृष्ठ है ना, कहाँ पे रखा हुआ है, एक विद्युत क्षेत्र में रख रखा है आपने, ऐसे विद्युत बल रेखाएं जा रही हैं इसके अंदर से, ठीक है, ऐसे कोई विद्युत क्षेत्र में ये पड़ा हुआ है जो बंद पृष्ठ है। तो अब आपको पता है कि ये जो विद्युत बल रेखाएं हैं इस बंद पृष्ठ में से गुजरेंगी, तो विद्युत बल रेखाओं के गुजरने की संख्या को अपने क्या बोल देते हैं, फ्लक्स बोल देते हैं। तो मतलब जो फ्लक्स इसमें से गुजर रहा है तो वो फ्लक्स का मान किसके बराबर होगा, सिग्मा क्यू। मतलब सिग्मा क्यू का मतलब भाई जो इसमें आवेश पड़े हुए हैं ना, मान लो एक आवेश है तो यहाँ पे सिग्मा क्यू का मान आ जाएगा क्यू, लेकिन एक से ज़्यादा आवेश है, मान लो Q one, Q two, Q three, ऐसे बहुत सारे आवेश पड़े हुए हैं, तो ऊपर सारे योग, सारे जो आवेश है उनका क्या आ जाएगा, बीजगणितीय योग, मतलब सीधा जोड़ आ जाएगा। मान लो दो म्यू कूलाम का पड़ा और एक माइनस पाँच का पड़ा है, तो दो प्लस माइनस पाँच क्या हो जाएगा, माइनस तीन म्यू कूलाम टोटल आवेश आ जाएगा। तो सिग्मा क्यू मतलब आवेशों का योग, और दूसरा निर्वात की विद्युतशीलता, ये ई एप्सिलॉन नोड इसको बोल देते हैं, दोनों के अनुपात के बराबर होता है, ठीक है। अब कौन सा फ्लक्स होता है, गुजरने वाला नहीं, परिबद्ध, सॉरी संबद्ध विद्युत फ्लक्स जो होता है, ठीक है। तो संबद्ध विद्युत फ्लक्स क्या होता है वो देखो अभी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। संबद्ध विद्युत फ्लक्स आप एक बार इतना याद रखो भी ये एक सामान्य विद्युत फ्लक्स ही है, ठीक है ना। संबद्ध के चक्कर में एक बार मत पढ़ो, आगे दूसरे पॉइंट में समझेंगे पूरे अच्छे तरीके से भी संबद्ध विद्युत फ्लक्स है क्या। तो आप एक बार इतना याद रखो, ये इक्वेशन याद रखो, समीकरण है जो इसकी, मतलब सूत्र है जो इसका गाउस के नियम का भी, जो फाई होता है, फाई आपको पता है कि ई डॉट डी एस होता है, ई डॉट डी एस के बराबर होता है ना, फाई का फॉर्मूला होता है। और यहाँ पे मैंने एस लिखा हुआ है, तो एस क्यों लिखा है, क्योंकि आप यहाँ पे क्या ले रहे हो, एक बंद पृष्ठ ले रहे हो, एक सरफेस ले रहे हो। तो मैंने कहा था जब बंद पृष्ठ का समाकलन करते हो आप तो यहाँ पे एस आता है। तो ई डॉट डी एस का मान क्या होगा, जो उस बंद पृष्ठ में आवेश पड़े हुए होंगे, जितने जितने भी आवेश पड़े हैं उन सब आवेशों के बीजगणितीय योग और निर्वात की विद्युतशीलता के अनुपात के बराबर होता है। तो दोबारा एक साथ एक बार मेरे साथ दोहराओ आंखें बंद करके कि देखो गाउस का नियम अपने को क्या कहता है कि किसी भी विद्युत क्षेत्र में काल्पनिक बंद पृष्ठ, आप अपनी कल्पना से भी बना सकते हो बंद पृष्ठ की, मान लो बहुत सारे आवेश पड़े हुए हैं तो आप आपको कह दिया भाई गाउसिया पृष्ठ बनाओ, तो आप पृष्ठ ऐसे बना सकते हो, कल्पनात्मक पृष्ठ भी बना सकते हो और वास्तव में भी हो सकता है, दोनों ही चीज़ें हो सकती हैं। तो काल्पनिक बंद पृष्ठ से संबंध विद्युत फ्लक्स का मान जो क्या होता है, संबद्ध विद्युत फ्लक्स का मान उस काल्पनिक बंद पृष्ठ में उपस्थित आवेशों के बीजगणितीय योग और निर्वात की विद्युतशीलता के अनुपात के बराबर होता है।
तो इसको याद कैसे करना है, ये वाला जो यहाँ से लेके और समीकरण तक है, इसको पाँच बार लिख के देखो आप, ठीक है ना, कम से कम पाँच बार लिख के देखो, ऑटोमेटिक याद हो जाएगा गाउस का नियम। अब नेक्स्ट चीज़ आती है कि गाउस का नियम अन्य माध्यम या परावैद्युत माध्यम के लिए भी मान्य होता है, ठीक है ना। परावैद्युत माध्यम मतलब कि ये वाला जो नियम है ये तो किसके लिए है, निर्वात के लिए लिखा हुआ है नियम, निर्वात के लिए नियम है ये। और अगर आपको कह दें भी जो आपका बंद पृष्ठ है वो निर्वात में ना पड़ा हो के कहाँ पे पड़ा है, किसी माध्यम में पड़ा है, और उस माध्यम का जो परावैद्युतांक है यानी उस माध्यम का एप्सिलॉन माध्यम है, कितना है, एप्सिलॉन माध्यम है, तो आप उसके लिए गाउस का नियम क्या लिखोगे, ई डॉट डी एस, तो यही आ जाएगा सिग्मा क्यू, और नीचे क्या आ जाएगा, एप्सिलॉन माध्यम आ जाएगा। या एप्सिलॉन माध्यम आपको मैंने बताया था कि एप्सिलॉन माध्यम किसके बराबर होता है, अगर आपको फर्स्ट चैप्टर में याद हो तो बताओ, एप्सिलॉन नॉट एप्सिलॉन आर के बराबर होता है। आर को एप्सिलॉन आर को अपने क्या बोल देते हैं, आपेक्षिक विद्युतशीलता, ठीक है ना, किसी माध्यम की आपेक्षिक विद्युतशीलता। तो दोनों ही कंडीशन में ये जो गाउस का नियम है वो लगता है, चाहे आपका माध्यम निर्वात हो चाहे कोई अन्य माध्यम परावैद्युत माध्यम हो, दोनों के लिए ये नियम समान रूप से लागू होता है। अब नेक्स्ट चीज़ें आती है गाउस के नियम से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु। तो इसमें समझने वाली चीज़ें, स्टेटमेंट तो ऊपर हो गया, अब समझने वाली चीज़ें इसमें क्या क्या हैं। पहला जो पॉइंट है वो देखो क्या है कि सिग्मा क्यू जो इसमें है वो सिग्मा क्यू क्या होता है कि बंद पृष्ठ में उपस्थित विद्युत आवेशों के बीजगणितीय योग को दर्शाता है। भाई जो बंद पृष्ठ आपने लिया हुआ है उस बंद पृष्ठ में जितने आवेश पड़े हुए हैं उन सब का बीजगणितीय योग, बीजगणितीय जैसे आप सामान्य मैथ के प्लस माइनस करते हो भी एक प्लस दो माइनस तीन, ये बीजगणितीय योग है एक हिसाब से, ठीक है ना। तो बीजगणितीय योग इस प्रकार से होता है। तो आपको आवेशों का क्या करना है, बीजगणितीय योग करना है। सिग्मा क्यू अपने को बीजगणितीय योग यानी डायरेक्ट मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स वाले जोड़ को बताता है। दूसरा इसमें पॉइंट क्या है कि जो संबद्ध विद्युत फ्लक्स है इसको कुल विद्युत फ्लक्स भी बोल देते हैं, या कई बुक्स में आपको इसको नेट विद्युत फ्लक्स भी लिखा हुआ मिलेगा। अब नेट विद्युत फ्लक्स क्या होता है वो देखो कि निर्गत विद्युत फ्लक्स व पृष्ठ में प्रवेशित विद्युत फ्लक्स के बीजगणितीय योग के समान होता है। अब निर्गत विद्युत फ्लक्स आप कैसा लेते हो, पॉजिटिव साइन लेते हो, मतलब जो बाहर निकलता है फ्लक्स उसको हमेशा क्या लेते हो, पॉजिटिव। मैंने इस चैप्टर के स्टार्टिंग में बताया था इसको पॉजिटिव क्यों लेते हैं। मान लो यहाँ पे पृष्ठ रखा हुआ है तो इसमें से जो फ्लक्स बाहर निकल रहा है वो पॉजिटिव, और जो इसमें फ्लक्स क्या हो रहा है अंदर प्रवेश कर रहा है, मतलब विद्युत बल रेखाएं अंदर प्रवेश कर रही हैं, उस फ्लक्स का मान आप नेगेटिव लेते हो।
तो अब मैंने आपको देखो, आपको हैरानी हो रही होगी भाई मान लो कोई बंद पृष्ठ पड़ा है यहाँ पे किसी विद्युत क्षेत्र में, ऐसे उसमें से क्या जा रही हैं, विद्युत बल रेखाएं जा रही हैं। मैं एक डायग्राम दिखाई देता हूँ, बनाने की ज़रूरत ही नहीं है। मान लो ये यहाँ बेलनाकार बंद पृष्ठ है कोई, ठीक है, और ये विद्युत क्षेत्र में पड़ा हुआ है। तो अब देखो क्या होगा इसमें, ऊपर नीचे वाला पॉइंट मत देखना, मैं ओनली डायग्राम की बात कर रहा हूँ कि देखो सामान्य स्थिति में तो क्या होगा कि अगर मान लो ये सीधा आपने बेलनाकार पृष्ठ रख दिया तो इसमें से जितनी विद्युत बल रेखाएं अंदर प्रवेश करेंगी उतनी ही बाहर निकलेंगी ना, होगा तो ऐसे ही ना, यानी कि यहाँ पर कोई आवेश नहीं पड़ा हुआ। अब तो क्या होगा, जितनी बल रेखाएं अंदर जाएंगी उतनी बाहर निकलेंगी। अब देखो अगर मान लो इस बंद पृष्ठ के अंदर अपने क्यू आवेश रख दें, और क्यू कैसा, पहले प्लस क्यू रखते हैं, तो आपको पता है कि प्लस क्यू आवेश खुद क्या करता है, प्लस क्यू आवेश क्या करता है, विद्युत बल रेखाओं का उत्सर्जन करता है। आपको यानी फर्स्ट चैप्टर में मैंने करवाया भी था कि जो प्लस क्यू आवेश के कारण है वो अपने विद्युत बल रेखाएं दिखानी होती हैं तो बाहर की ओर दिखाते हैं, मतलब प्लस क्यू आवेश से जो विद्युत बल रेखाएं क्या होती हैं, बाहर निकलती हैं। तो अब देखो कि मान लो आपके पास यहाँ पे क्या पड़ा हुआ है, जो प्लस क्यू आवेश पड़ा हुआ है, तो इससे विद्युत बल रेखाएं बाहर निकलेंगी, और बाहर निकलने वाली विद्युत क्षेत्र की दिशा कौन सी है, ये वाली है। तो अब देखो इसमें क्या होगा कि इधर से तो बल रेखाएं कम जाएंगी, लेकिन अपने को यहाँ बाहर निकलने वाली बल रेखाएं इससे थोड़ी सी क्या होंगी, ज़्यादा होंगी। मान लो यहाँ पे हज़ार बल रेखाएं जा रही हैं तो अपने को यहाँ पे ऐसे हो सकता है अगर अंदर प्लस क्यू आवेश पड़ा है एक हज़ार बीस बल रेखाएं मिल जाएं, तो वो बीस बल रेखाएं एक्स्ट्रा किसके कारण आ रही हैं, ये जो प्लस क्यू आवेश पड़ा है ये भी क्या कर रहा है, बल रेखाओं का उत्सर्जन कर रहा है, और अपने को वो जुड़ी हुई बल रेखाएं यहाँ पे बाहर निकलती हुई मिल रही हैं, ठीक है ना। तो अगर प्लस क्यू आवेश यहाँ पे रखा हुआ है तो अपने को जो निर्गत फ्लक्स होगा, निर्गत बल रेखाएं होंगी, उसका मान ज़्यादा होगा, और जो इसमें प्रवेशित फ्लक्स होगा या अंदर जाने वाली इनपुट बल रेखाएं होंगी वो कम होंगी। तो यहाँ पे जो अगर मैं इस कंडीशन में कहूँ भी संबद्ध विद्युत फ्लक्स का मान कितना होगा, तो आप बाहर निकलने वाला फ्लक्स तो लोगे पॉजिटिव, और जो अंदर जाने वाला फ्लक्स है वो लोगे नेगेटिव, और दोनों को क्या कर दोगे, जोड़ दोगे। जोड़ो तो जोड़ोगे तो क्या, इसमें माइनस है और ये प्लस का है तो घटेगा एक हिसाब से, तो, तो आपके पास 20 रह जाएगा। मतलब ये जो 20 आया है ना बल रेखाओं का मान, ये फाई का मान, ये कौन सा फ्लक्स है आपके पास, संबद्ध विद्युत फ्लक्स है, ठीक है ना। संबद्ध विद्युत फ्लक्स मतलब भी जो इसमें आवेश पड़ा हुआ है उससे ये वाला फ्लक्स जुड़ा हुआ है, संबद्ध का मतलब बंधा हुआ, तो ये फ्लक्स किसके साथ बंधा हुआ है, जो इस पृष्ठ के अंदर आवेश पड़ा हुआ है।
तो अगर मैं आपको कहूँ कि यहाँ पे कोई आवेश नहीं पड़ा इसके अंदर, तो जितना फ्लक्स इसमें प्रवेश करेगा, मतलब जितनी बल रेखाएं इस क्या होंगी इसके अंदर जाएंगी, उतनी ही बल रेखाएं बाहर निकलेंगी। तो जो इसमें क्या हो जाएगा, मान लो यहाँ पे हज़ार बल रेखाएं बाहर निकल रही हैं और हज़ार ही इसमें क्या कर रही थी, प्रवेश कर रही थी, तो इसमें जो संबद्ध फ्लक्स होगा अब इस कंडीशन में कितना होगा, जीरो होगा। मतलब कोई ना कोई आवेश स्थित है तब तो संबंध फ्लक्स का मान कुछ ना कुछ आएगा, फाई का मान। और अगर मान लो आपके पास कोई आवेश नहीं है बंद फ्लक्स में, तो इससे जो निर्गत फ्लक्स, सॉरी संबद्ध फ्लक्स है वो क्या होगा, जीरो। या संबद्ध फ्लक्स की जगह नेट विद्युत फ्लक्स या कुल विद्युत फ्लक्स भी आप बोल सकते हो। तो मुझे लगता है समझ आ गया होगा। अब एक उदाहरण और ले लो, चलो और समझाने के लिए आपको, कि मान लो यहाँ पे कौन सा आवेश पड़ा हुआ है, माइनस क्यू आवेश पड़ा हुआ है। तो माइनस क्यू आवेश पड़ा हुआ है, तो अब अब क्या होगा कि जो बल रेखाएं इसमें से अंदर जाएंगी और यहाँ पे कुछ बल रेखाएं क्या होंगी, बाहर निकलेंगी। तो अब आपको पता है कि जो माइनस क्यू आवेश होता है इसकी प्रकृति क्या होती है, इसके कारण बल रेखाएं लिखनी हो तो अपने ऐसे लिखते हैं बल रेखाएं। फर्स्ट चैप्टर में आपने पढ़ा था भाई माइनस क्यू आवेश के कारण जो बल रेखाएं हैं वो क्या करती हैं, इसके अंदर प्रवेश कर जाती हैं। यानी आप ऐसे कह सकते हो भी प्लस क्यू आवेश तो बल रेखाओं का उत्सर्जन करता है और माइनस क्यू आवेश बल रेखाओं का अवशोषण करते हैं, यानी अपने अंदर समा लेते हैं। तो अब होगा क्या इस कंडीशन में कि जो यहाँ से बल रेखाएं आएंगी वो जब इस पृष्ठ में से गुजरेंगी तो ये वाला माइनस क्यू आवेश इन बल रेखाओं में से कुछ रेखाओं को क्या कर लेगा, अवशोषित। तो मान लो अगर यहाँ पे हज़ार आपके पास बल रेखाएं जा रही हैं तो अपने को यहाँ पे 980 बल रेखाएं ही मिलेंगी, बाकी 20 को इसने क्या कर लिया, अवशोषित। तो अब इस टाइम जो विद्युत फ्लक्स का मान देखो, जो निर्गत वाला है उसको तो अपने पॉजिटिव लेंगे और जो इसमें प्रवेश करने वाला उसको अपने नेगेटिव लेंगे। तो यहाँ पे जो संबद्ध विद्युत फ्लक्स का मान है वो माइनस बीस हो जाएगा। तो माइनस माइनस का मान अपने को फ्लक्स का क्या बताता है भी इसमें जो चार्ज है वो कैसा रखा हुआ है, नेगेटिव चार्ज रखा हुआ है। तो अब मुझे लगता है आपको संबद्ध विद्युत फ्लक्स है शब्द का अर्थ पता लग गया होगा भी क्या होता है कि जो आवेश से बंधा हुआ फ्लक्स होता है, आवेश के कारण जो फ्लक्स होता है वही अपने को संबंध विद्युत फ्लक्स उसको अपने बोल देते हैं। तो अब नेक्स्ट देखो, सबसे मेन पॉइंट यही था, गाउस का नियम यही कहते हैं। भैया आप में से कई स्टूडेंट यहाँ सोचेंगे कि फाई का मान सर जितना जा रहा है उतना ही अंदर आ रहा था, तो फाई तो जीरो ही हुआ नेट, तो तो नेट जीरो नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे आवेश भी पड़े हुए हैं अंदर, ठीक है ना। अब तीसरा जो पॉइंट है वो तीसरा पॉइंट क्या आता है कि गाउस के नियम के लिए जो चयनित पृष्ठ होता है उसको गाउसियन पृष्ठ बोल देते हैं। भी कोई भी पृष्ठ अपने जो लेंगे गाउस गाउस के नियम में उस पृष्ठ को अपने क्या बोल देंगे, गाउसियन पृष्ठ बोल देंगे। और यह किसी भी आकृति का हो सकता है, ठीक है। और अपने ज़्यादातर जो आकृतियाँ चलती हैं वो या तो गोलीय का पृष्ठ लेते हैं या बेलनाकार पृष्ठ लेते हैं या घनाकार, यानी कि जो नियमित आकृतियाँ होती हैं जिनका आप आयतन या उसका पृष्ठीय क्षेत्रफल, जिनके सूत्र अपने को पता है, ज़्यादातर वो आकृतियाँ ही अपने क्या लेते हैं, गाउसीय पृष्ठ मानते हैं। लेकिन वैसे कोई फिक्स नहीं होता अभी गाउसीय पृष्ठ की ऐसी ही आकृति होगी। हाँ, एक वस्तु के लिए फिक्स हो सकता है कि इस वस्तु के लिए जो गाउसीय पृष्ठ की आकृति है वो ऐसी हो सकती है, लेकिन वो ज़रूरी नहीं है अभी गाउसीय पृष्ठ हमेशा नियमित आकृति का हो, गाउसीय पृष्ठ ऐसे भी हो सकता है। वैसे इसमें आवेश पड़ा होना चाहिए आपका कोई ना कोई, ठीक है। तो गाउसीय पृष्ठ कैसा भी हो सकता है, लेकिन अपने क्या लेते हैं, गोलीय या बेलनाकार सबसे ज़्यादा यूज में लेते हैं। आपके ये दोनों ही आएंगे आगे। अब चौथा जो पॉइंट है वो क्या बताता है अपने को चौथे पॉइंट में कि गाउस का नियम केवल बंद पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश पर ही निर्भर करता है, यानी कि बंद पृष्ठ के अंदर जो आवेश पड़ा है बस उसी पर निर्भर करता है, इस क्यू पर। यह गाउसियन पृष्ठ के आकार भी, आकार पर भी निर्भर नहीं करेगा कि अगर मान लो एक आपने गाउसीय पृष्ठ बना लिया, कोई घन के आकार का बना लिया और इसमें क्यू आवेश पड़ा है, और एक ऐसे अनियमित आकार का इसमें क्यू आवेश पड़ा है, तो दोनों से ही जो संबद्ध विद्युत फ्लक्स का मान होगा वो कैसा होगा, एक समान ही होगा, ठीक है ना। क्या हो सकता है कि इसमें प्रवेश करने वाली और बाहर निकलने वाली बल रेखाओं की संख्या में अंतर हो सकता है, लेकिन अंतर दोनों का सेम। जैसे मान लो कि ये वाला पृष्ठ बड़ा और ये वाला छोटा है, तो मान लो यहाँ पे हज़ार बल रेखाएं जा रही हैं और आपको यहाँ पे कितनी मिल रही हैं, एक हज़ार बीस मिल रही हैं। अब ये वाला पृष्ठ छोटा है तो इसमें बल रेखाएं थोड़ी जाएंगी, तो इसमें अगर 800 जा रही हैं तो आपको यहाँ 820 ही मिलेंगी। मतलब जो संबंध विद्युत फ्लक्स है उसका मान नियत रहेगा अगर आवेश आपका नियत है तो। तो उस चीज़ पर निर्भर नहीं करता कि आपका पृष्ठ कैसे आकार का है, कैसी आकृति का है। दूसरा, आवेशों की स्थिति और वितरण पर भी निर्भर नहीं करता भी चाहे आपका बंद पृष्ठ में आवेश यहाँ पे पड़ा है, चाहे यहाँ पे पड़ा है, चाहे यहाँ पे पड़ा है, फ्लक्स का मान सेम रहेगा, ठीक है। आवेशों की गति पर निर्भर नहीं करता। हाँ, आपका आवेश गतिमान है या रुका हुआ उस पर भी निर्भर नहीं करता भी आपका आवेश ऐसे गति कर रहा है, मान लो यहाँ पे या फिर यहाँ पे, बस बंद पृष्ठ के अंदर होना चाहिए, चाहे वो गति करे तो भी फ्लक्स का मान क्या होगा इसके लिए, सेम रहेगा, गाउस का नियम लगेगा। और आवेश के वितरण आदि पर, यानी आवेश फैला हुआ कैसे है उस पर भी ये निर्भर नहीं करता, बस एक ही चीज़ पर निर्भर करता है कि इसमें जो टोटल आवेश है वो कितना है, सिग्मा क्यू कितना है, बस। ऐसे नहीं भी कहाँ पे पड़ा हुआ है, कैसी आकृति ले रहे हो, उस चीज़ पर कुछ डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। फिर जो पांचवा पॉइंट आता है इसमें कि क्या चीज़ है कि यदि बंद पृष्ठ में उपस्थित कुल आवेश शून्य है, कुल आवेश यहाँ पे किसको दिखा रहा है, सिग्मा क्यू को दिखा रहा है। सिग्मा क्यू का मान शून्य है तो पृष्ठ से संबंधित विद्युत फ्लक्स भी क्या होता है, शून्य होता है। तो आप ये वाला फॉर्मूले में अगर सिग्मा क्यू का मान जीरो रख दोगे तो ई डॉट डी एस का मान भी जीरो हो जाएगा, यानी फाई का मान भी जीरो। तो उससे जो संबद्ध विद्युत फ्लक्स है उसका मान भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। चाहे विद्युत क्षेत्र समान हो या असमान, जैसा मर्जी विद्युत क्षेत्र हो, दोनों के लिए क्या होगा, जीरो होगा। तो इस ऐसे पृष्ठ के लिए आप क्या लिखोगे कि जो फाई कुल है इसमें से, या फिर फाई संबद्ध लिख सकते हो आप यहाँ पे, वो फाई प्रवेशित और फाई निर्गत दोनों के योग के बराबर होता है। तो मान लो प्रवेशित वाले को आप क्या लेते हो, नेगेटिव लेते हो, और जो इसमें से निर्गत होता है मतलब आउटपुट होता है, वो इसमें से क्या लेते हो आप, पॉजिटिव साइन के साथ लेते हो। तो दोनों का योग क्या आएगा, जीरो आएगा, अगर यहाँ पे आवेश स्थित नहीं है तो। अब दूसरी कंडीशन ये हो सकती है कि मान लो एक प्लस क्यू आवेश है और एक माइनस क्यू आवेश है, तो अब आवेशों का जो बीजगणितीय योग है, जो सिग्मा क्यू है, वो कितना होगा। देखो सिग्मा क्यू का मान माइनस क्यू और प्लस क्यू, तो माइनस क्यू से प्लस क्यू कैंसिल, तो टोटल जो सिग्मा क्यू है वो जीरो। तो मतलब आवेश अगर स्थित भी हैं और दोनों आवेश समान समान उन पर आवेश का मान है, लेकिन प्रकृति उनकी विपरीत है, तो तो भी आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे फ्लक्स का मान आपका जीरो हो सकता है। कारण क्या उसका कि जितनी विद्युत बल रेखाएं को ये प्लस क्यू वाला उत्सर्जित करेगा उतने को ये क्या कर लेगा, अवशोषित कर लेगा। तो इससे जो फ्लक्स गुजरेगा वो जितना इसमें से पास होगा उतना ही अपने को यहाँ आउटपुट पे मिल जाएगा। तो ये कंडीशन भी हो सकती है और ऐसा क्वेश्चन बहुत बार आता है कंपटीशन में, तो खास करके आता है क्या कि अगर किसी गाउसिया पृष्ठ के अंदर द्विध्रुव रखा हुआ है तो उससे संबंध विद्युत फ्लक्स का मान कितना होगा। तो द्विध्रुव का मतलब ये द्विध्रुव ये एक तरह का, एक प्लस क्यू आवेश और एक माइनस क्यू आवेश, द्विध्रुव यही होता है। तो द्विध्रुव रखा हुआ है तो उसमें से जो संबद्ध फ्लक्स का मान यानी फाई का मान उसके लिए क्या होगा, जीरो होगा हमेशा, चाहे आपका आवेश पड़ा हुआ है। तो टोटल अगर आवेशों का योग जीरो है तो उससे संबंध जो विद्युत फ्लक्स है वो कितना होगा, जीरो होगा, ये आपको याद रखना है। अब सिक्स्थ पॉइंट इसमें क्या है कि गाउस का नियम केवल सदिश क्षेत्रों के लिए वैध है, यानी जो सदिश के, यानी जो सदिश राशि है या सदिश क्षेत्र है उसके लिए लागू होता है। मतलब यहाँ पे सदिश क्षेत्र का मतलब ई वेक्टर, यानी कि उन राशियों के लिए लागू होता है जो सदिश हैं। और दूसरी कि जो व्युत्क्रम वर्ग के नियम का पालन करते हैं, मतलब ई का मान देखो क्या होता है आपके पास, के क्यू बटा आर स्क्वायर होता है। ई का मान क्या होता है, के क्यू बटा आर स्क्वायर. तो ई यहाँ पे आर स्क्वायर के व्युत्क्रम के क्या होती है, व्युत्क्रम के समानुपाती होती है, स्क्वायर के समानुपात व्युत्क्रमानुपाती होती है, यही है। भी ई क्या होता है, E is inversely proportional to R square, ऐसे होगा। आर स्क्वायर के क्या होगा, ये व्युत्क्रमानुपाती होगा जो ई होगा। तो जो व्युत्क्रम वर्ग के नियम का पालन करते हैं उनके लिए अपने गाउस का नियम लगा सकते हैं। मतलब जैसे कूलाम का नियम है वो भी क्या था, व्युत्क्रम नियम है, ठीक है, तो उसके लिए आप लगा सकते हो। तो अब नेक्स्ट है, नेक्स्ट जो पॉइंट है ये ये भी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड पॉइंट है कि गाउसियन पृष्ठ पर किसी बिंदु पर ई वेक्टर का मान विद्युत क्षेत्र का परिणामी मान है। कई परिस्थितियों में निर्गत फ्लक्स का मान शून्य होने पर भी ई वेक्टर शून्य नहीं होता है। अब देखो समझो इस पॉइंट को, ये है क्या? इस पॉइंट का मतलब है, देखो आपको डायग्राम से समझाता हूं मैं। ये पॉइंट जो कह रहा है कि ई वेक्टर का जो मान होता है गाउसीय पृष्ठ के लिए, भी मान लो ये आपके पास एक बेलनाकार गाउसीय पृष्ठ है, ठीक है, सॉरी ये घनाकार मान लो, चलो इसमें आवेश पड़े हुए हैं तभी ये मान लेते हैं अपने, तो दो आवेश पड़े हुए हैं इसमें, ठीक है। तो अगर मान लो कि इसमें से संबद्ध विद्युत फ्लक्स का मान आपके पास फाई का मान जीरो आ रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो इसमें ई वेक्टर का मान है वो भी क्या होगा, ज़ीरो होगा किसी बिंदु के लिए। मान लो गाउसीय पृष्ठ पर आप ये वाला बिंदु कह रहे हो या ये वाला बिंदु ले रहे हो, तो किसी फिक्स बिंदु के लिए ऐसे नहीं भी ई वेक्टर की वैल्यू भी जीरो होगी क्योंकि फाई की वैल्यू जीरो हो गई है, क्योंकि आपको पता है कि फाई इज इक्वल टू क्या होता है, ई डॉट डी एस होता है, ठीक है ना, ई डॉट डी एस होता है। तो ये चीज़ ज़रूरी नहीं है कि फाई का जो मान जीरो है तो इसमें ई वेक्टर का मान भी जीरो होगा, ये पॉसिबल नहीं है, ज़रूरी नहीं है। कारण क्या है इसका कि मान लो आपका जो बिंदु है ये वाला, ठीक है ना, ये वाला बिंदु मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, और मान लो एक इस पे प्लस क्यू आवेश यहाँ पे पड़ा हुआ है और जो माइनस क्यू आवेश है वो यहाँ पे। अब माइनस क्यू तो इससे कम दूरी पर और प्लस क्यू से ज़्यादा दूरी पर है, तो दोनों ही अलग अलग बल लगाएंगे या दोनों ही विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान दोनों के कारण अलग अलग होगा, तो इस पर परिणामी तीव्रता तो जीरो नहीं हुई। परिणामी तीव्रता तो तब जीरो हो सकती है भाई दोनों ही आवेश समान दूरी पर हों और दोनों के कारण इस पर जो विद्युत क्षेत्र है वो समान लगे, तो ही क्या हो सकता है इस पॉइंट पे टोटल जो विद्युत क्षेत्र का मान जीरो हो सकता है। तो आवेशों की स्थिति है वो इस विद्युत क्षेत्र के मान पर निर्भर करती है, लेकिन गाउस के नियम में जो पृष्ठ में आवेश कहीं पे भी स्थित हो सकते हैं वो जरूरी नहीं है। तो सातवें पॉइंट का बस इतना सा मतलब है भी गाउसीय पृष्ठ के लिए, किसी भी गाउसीय पृष्ठ के लिए फाई का मान जीरो है तो जरूरी नहीं भी उसके लिए ई का मान भी जीरो हो, ई का मान कुछ भी हो सकता है किसी भी पॉइंट के लिए, ठीक है। और दूसरा है, बाद में आता है लास्ट पॉइंट बिल्कुल, वो क्या है कि गाउसियन पृष्ठ के बाहर स्थित आवेशों का पृष्ठ से संबंध फ्लक्स में कोई योगदान नहीं होता। भी आप मान लो आपको कह दें भी दो आवेश तो अंदर पड़े हैं और तीसरा आवेश यहाँ पे बाहर पड़ा है, तो आप इसके लिए फ्लक्स लिखो, तो इस बाहर वाले का इस पृष्ठ के अंदर स्थित आवेशों से कोई लेना देना नहीं होता या इस पृष्ठ से कोई लेना देना नहीं होता। पृष्ठ से लेना देना सिर्फ इसके जो अंदर आवेश है उससे होता है, यानी जो संबंध फ्लक्स है फाई का मान है उसका लेना देना किससे होता है, जो इस पृष्ठ के अंदर आवेश स्थित है, बाहर वालों से कोई लेना देना नहीं होता है इसका, बाहर है तो बाहर ही स्थित रहेंगे। तो ये था आपका गाउस का नियम। मैंने अपनी तरफ से पूरी ट्राई किया आपको समझाने की, एक एक पॉइंट क्लियर करने की। अब नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो अपना वो आता है कूलाम के नियम से गाउस के नियम का सत्यापन। और ये टॉपिक मैं आपको पहले ही कह देता हूँ, आप कहोगे भी सर ऐसे कह रहे हैं, इस टॉपिक का रट्टा मार लो, क्योंकि ये टॉपिक समझ में कम आएगा, रट्टा मारने में इसका ज़्यादा फ़ायदा है। तो मैं डायरेक्टली बोल रहा हूँ इस टॉपिक के लिए। फिजिक्स में तीन चार टॉपिक ऐसे हैं जहाँ पे मैं आपको कहूँगा कि इस टॉपिक का अच्छे तरीके से रट्टा मार लो बस, और कोई चारा नहीं है उनको करने का। अगर आप उनमें क्या डिटेल में जाओगे भी सर ये कैसे हो गया, ऐसे कैसे होता है, तो वो वही बड़ी क्लासों में चीज़ें आती हैं वो सारी, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ पे समझाने लग गया आपके बिल्कुल समझ नहीं आएंगे, आप कहोगे भी सर ये क्या कर रहे हो, क्योंकि B S C M S C level तक का मैं समझा सकता हूँ, इतनी मेरे में एबिलिटी है, ठीक है। तो वो बड़ी क्लासों की बात है, उसको बड़ी क्लासों में पढ़ा रहने दो। जो चीज़ मैं यहाँ पे रट्टा मारने के लिए कह रहा हूँ उसका अच्छे तरह से टिका के रट्टा मार दो। केमिस्ट्री में मारते हुए रट्टे इक्वेशंस के, बायो वाले बायो में रट्टे मारते होंगे, तो फिजिक्स में तीन चार रट्टे मार लोगे तो क्या है, ठीक है। तो अब देखो क्या है, कूलाम के नियम से गाउस के नियम का सत्यापन करना है आपको। भी कूलाम का नियम लेना है, कूलाम का नियम अपने को F is equal to K Q one Q two upon R square है, लेकिन यहाँ पे F की वैल्यू तो आ ही नहीं रही कहीं पे। अपने पास जो वैल्यू अपने ले रहे हैं यहाँ पे E की वैल्यू आ रही है विद्युत क्षेत्र की। तो कूलाम के नियम से विद्युत क्षेत्र की वैल्यू आई थी के क्यू बटा आर स्क्वायर, तो यानी वो वाला फॉर्मूला के क्यू बटा आर स्क्वायर वाला यूज करना है और आपको गाउस का नियम निकाल देना है कि sigma Q upon epsilon naught, ठीक है, इसके बराबर क्या होता है, फ्लक्स होता है। तो अपने देखो क्या करना है कि <clears throat> चित्रानुसार माना एक बंद पृष्ठ में ओ बिंदु पर क्यू आवेश प्लस क्यू आवेश स्थित है। भी ये एक ओ बिंदु है, यहाँ पे एक बंद पृष्ठ है, ये वाला सारा क्या है, एक बंद पृष्ठ है, अनियमित आकृति के ले लिए चलो अपने, और यहाँ प्लस क्यू आवेश स्थित है। तो अब देखो कि अगर मैं इससे संबंधित फ्लक्स आपको कहूँ, संबद्ध फ्लक्स कहूँ इससे, तो आप कहो भी फाई इज इक्वल टू देखो सर क्या हो जाएगा, गाउस के नियम से क्यू अपॉन एप्सिलॉन नोड हो जाएगा। गाउस का नियम यही तो कहता है अपने को कि टोटल फ्लक्स, टोटल चार्ज और अपॉन में एप्सिलॉन नोड के बराबर होता है फ्लक्स जो होता है। तो इस पृष्ठ में एक ही आवेश स्थित है, वो आवेश कौन सा है, प्लस क्यू है। तो आप ऊपर तो सिग्मा क्यू का मान लिखोगे, क्यू और एप्सिलॉन नोड। तो अपने को लास्ट में इस रिजल्ट पर पहुंचना है कि फाई बराबर यहाँ पे क्या है, क्यू बटा एप्सिलॉन नोड के बराबर है, ये अपने को लास्ट में निकालना है। तो यह बंद पृष्ठ अनियमित आकृति का है, तो इस पर ई वेक्टर का मान असमान होगा। भी इस प्लस क्यू आवेश के कारण इस बिंदु पर ई वेक्टर का मान अलग होगा, इस पर अलग होगा, इस पर अलग होगा, क्योंकि इससे जो दूरियां वो सारी चेंज होती जाएंगी, ठीक है ना। अगर तो मान लो गोलाकार होता फिर तो दूरियां समान होती, इस पे अलग होगा ऐसे, तो सारे बिंदुओं पर अलग अलग होगा मान इसका। तो इस कारण इस पृष्ठ को अपने क्षेत्रफल, इस पृष्ठ के क्षेत्रफल को डी एस एल पाँच सौ में बटा हुआ मानते हैं। वही कहानी आ गई डी एस एल पाँच वाली, और एक डी एस एल पाँच लेते हैं इसका। अब डी एस एल पाँच कौन सा है इसका, ये जो ब्राउन कलर में मैंने ऐसे रिंग बनाई हुई है, ऐसे करके रिंग बनाई हुई है ना, ये इसका डी एस एल पाँच है। देखो ये वाला जो बंद पृष्ठ है ना, ये क्या है कि आप ऐसे मान लो कि लिफाफा है एक, जैसे आप लिफाफा लेते हो, लिफाफे में हवा भर लो और उसको बंद कर लो, तो वो एक बंद पृष्ठ हो जाता है अनियमित आकृति का। तो उस लिफाफे पर आप एक छोटा सा टुकड़ा ले लेते हो उस लिफाफे का, और उसका क्षेत्रफल कितना मान लेते हो, डी एस मान लेते हो, ठीक है, वैसे है।
तो डी एस अल्पांशों में बटा हुआ मान सकते हैं इसको। एक डी एस क्षेत्रफल अल्पांश पर विचार करते हैं, इस पर विचार करते हैं, अपने जो डी एस अल्पांश लिया हुआ है तो इसका जो क्षेत्रफल सदिश होगा वो इसके क्या होगा, लंबवत होगा। मान लो ये आपके पास कोई अल्पांश है तो इसका क्षेत्रफल सदिश ऐसे क्या होगा, इसके लंबवत ही होगा। तो वही चीज़ है कि इसके लंबवत मैं क्या ले रहा हूँ, यहाँ पे डी एस वेक्टर ले रहा हूँ। और दूसरी चीज़ डी एस अल्पांश पर विचार करते हैं जो ओ बिंदु से आर दूरी पर स्थित है, ये स्मॉल आर मैंने इसमें ऑरेंज कलर में लिखी हुई है, स्मॉल आर दूरी पर है इससे ओ से। तो अब देखो कि मान लो आपको अगर मैं कहूँ कि इस अल्पांश पर विद्युत क्षेत्र की दिशा निकालो इस प्लस क्यू आवेश के कारण, तो प्लस क्यू आवेश के कारण आपको दिशा निकालनी होती है, तो आपको पता है कि आप क्या रखते हो। भी मान लो आपको मैं ऐसे कर रहा हूँ भी ये वाला तो ओ बिंदु है और यहाँ पे आपको क्या निकालनी है, विद्युत क्षेत्र यानी ई वेक्टर की दिशा निकालनी है। और दिशा किसके कारण निकालनी है, प्लस क्यू आवेश के कारण निकालनी है। तो आप यहाँ पे क्या रखोगे, परीक्षण आवेश रखोगे, क्यू जीरो रखोगे। परीक्षण आवेश ये कैसा होता है, पॉजिटिव। अब इस पर बल देखोगे तो ये वाला जो प्लस क्यू आवेश है परीक्षण आवेश को इधर धकेलेगा, अपने से प्रतिकर्षित करेगा, क्योंकि परीक्षण आवेश धनावेशित होता है। तो इस पर जो ई वेक्टर की दिशा आप ऐसे सीधी रेखा खींच दोगे, ये ई वेक्टर की दिशा आ जाएगी। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पे की हुई है। देखो क्या किया है कि इस ओ बिंदु से अपने क्या करते हैं, यहाँ पे परीक्षण आवेश रखते हैं और ये परीक्षण आवेश इस दिशा में जाएगा, तो ये क्या होगी, ई वेक्टर की दिशा होगी इस पे। तो दिशा होगी प्लस क्यू आवेश के कारण, डी एस वेक्टर की दिशा आ गई, ई वेक्टर की दिशा आ गई, दोनों के बीच का कोण अपने कितना मान लिया, थीटा मान लिया। तो अब देखो इस प्लस क्यू आवेश के कारण डी एस पर जो तीव्रता का मान होगा, मतलब ई वेक्टर का मान होगा, वो देखो क्या होगा, E is equal to K Q बटा आर स्क्वायर, क्योंकि इससे आर दूरी पर है तो E is equal to K Q बटा आर स्क्वायर आ गया। अब इससे जो निर्गत फ्लक्स होगा कि जो इससे बाहर निकलने वाला फ्लक्स है वो फ्लक्स क्या होगा, D phi, D phi is equal to E dot D S होगा, इससे जो फ्लक्स जाएगा, ठीक है। तो ई डॉट डी एस होगा, तो ई डॉट डी एस लिख दिया। अब देखो आपको पता है कि अब मैं निर्गत फ्लक्स यहाँ पे वर्ड क्यों ले रहा हूँ, निर्गत फ्लक्स क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि अब जो आप फ्लक्स लिख रहे हो ना वो इस ओनली प्लस क्यू आवेश के कारण लिख रहे हो और इतने क्षेत्रफल पर। तो देखो आपको पता है कि जो फ्लक्स का मान जैसे मैंने 20 निकाला था पहले, तो वो इस प्लस क्यू आवेश के कारण ही आ रहा था, तो अब इसके कारण ही फ्लक्स का मान लिख रहा हूँ, ना कि सारे विद्युत क्षेत्र को मैं यहाँ पे कैलकुलेट कर रहा हूँ भी ऐसे विद्युत क्षेत्र है ही उसमें रखा हुआ ये। तो ओनली प्लस क्यू के कारण लिख रहा हूँ, तो प्लस क्यू के कारण जो फ्लक्स का मान है वो उस कारण इसको निर्गत फ्लक्स लिखा। तो D phi is equal to E dot D S, ठीक है। तो ई डॉट डी एस को जब अपने सॉल्व करते हैं तो ये आता है E D S cos theta, और E D S cos theta में ई का मान रख दो यहाँ से, तो ये आ जाएगा के क्यू आर स्क्वेयर और डी एस कोस थीटा। तो जो पूरे पृष्ठ से निर्गत फ्लक्स होगा, और निर्गत फ्लक्स किसके कारण, इस प्लस क्यू आवेश के कारण, मतलब ये प्लस क्यू आवेश क्या होगा, चारों दिशाओं में विद्युत बल रेखाएं छोड़ेगा।
ऐसे छोड़ेगा ना। तो ये जो बल रेखाएं हैं ये तो इतने पृष्ठ में से जा रही हैं, तो अब इस पूरे पृष्ठ में से जो बल रेखाएं गुजरेंगी तो वो कितनी होंगी, आप क्या कर दोगे, इसका समाकलन कर दोगे। तो फाई इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, समाकलन ऑफ डी फाई आ जाएगा। तो समाकलन ऑफ डी फाई मतलब आप इस डी फाई का मान यहाँ पे रख दो, तो ये आ गया। अब इसमें जो के और क्यू हैं वो दोनों ही कांस्टेंट है, क्योंकि के का मान भी फिक्स है और क्यू आवेश का मान भी फिक्स है, तो के क्यू कांस्टेंट है तो वो बाहर आ जाएगा और यहाँ पे बचेगा डी एस कॉस थीटा बटा में आर स्क्वेयर, ठीक है। अब ये चीज़ याद रख लो कि डी एस कॉस थीटा बटा आर स्क्वेयर है वो डी ओमेगा के बराबर है। ये जो निशान है ना, ये वैसे तो ओम का निशान होता है, आपने पढ़ा होगा ओम का नियम 10वीं क्लास में, ओम के नियम वाला निशान है, ठीक है। तो इसको ओमेगा कह देते हैं, वैसे ये लैटिन भाषा का सिंबल है और इसको ओमेगा से तो ये डी ओमेगा पढ़ेंगे इसे, ठीक है। वैसे आपने ओमेगा ये भी पढ़ा होगा पिछली बार जो तरंग गति वाला चैप्टर था उसमें ओमेगा ये आया था, ठीक है। या फिर आपने 8वां चैप्टर था जो उसमें तरंग वाला, उसमें ओमेगा आता है, ये वाला आता है, ये भी ओमेगा है और ये भी ओमेगा का ही निशान है एक तरह का। अब डी ओमेगा यहाँ पे क्या है, D omega D S cos theta बटा आर स्क्वेयर के बराबर है। और ये क्या है, एक ठोस कोण है जो डी एस क्षेत्रफल द्वारा ओ बिंदु पर बनाया जाता है। अब क्योंकि ये वाला जो कोण है ना, ये जो डी एस कोस थीटा बटा आर स्क्वेयर है, ये एक कोण का मान और इस कोण को अपने क्या बोल देते हैं, ठोस कोण या सॉलिड एंगल बोल देते हैं। अब सॉलिड एंगल फिजिक्स में दो बार यूज होता है 12वीं क्लास तक, एक बार तो 11वीं क्लास में आता है जो इसकी परिभाषा पढ़ते हो आप, और दूसरी बार आपके 12वीं क्लास में बस यहाँ पे ठोस एंगल आएगा और आपको कहीं ठोस एंगल नहीं मिलेगा, ठीक है, ठोस कोण जिसको आप बोल देते हो। तो अब ठोस कोण होता क्या है, आपको पता है कि थ्री डी में बना हुआ कोण होता है ये। आपको दिखा भी देता हूँ जैसे मैं सॉलिड एंगल कि मान लो ये एक गोला है, ठीक है, तो गोले का आपने इतना पृष्ठ ले लिया, तो ये पृष्ठ इसके केंद्र पर जितना कोण बनाएगा तो ये शंकुकार बन गया कोण। तो जो केंद्र पर कोण बनेगा ये थ्री डी में कोण बनेगा ऐसे, मतलब आप जो जोकर वाली टोपी होती है ना उसका जो नुकीला सिरा होता है, तो नुकीले सिरे पर पूरा थ्री डी में बना हुआ कोण जो होगा वो क्या होता है, उसको अपने ठोस कोण बोल देते हैं। तो अब देखो जब आप यहाँ पे बंद पृष्ठ ले रहे हो, ये वाला पृष्ठ बंद पृष्ठ है, ये थ्री डी में फैला हुआ पृष्ठ है, ऐसे नहीं भी जैसा आप देख रहे हो वैसा है, ये थ्री डी में फैला हुआ है। तो ये वाला जो पृष्ठ है डी एस, ये जो यहाँ पे ओ बिंदु पर मिलके कोण बनाएगा तो ये चारों तरफ से मिलेगा ऐसे, आगे पीछे और इधर दोनों दिशाओं में चारों तरफ से, तो ये एक शंकुआकार आकृति बनाएगा। तो जो केंद्र पर कोण बनाएगा डी ओमेगा बनाएगा, और इस डी ओमेगा का जो मान होता है वो आप याद रखना पड़ेगा आपको, डी एस कोस थीटा बटा आर स्क्वेयर के इक्वल होता है। ये फिक्स ही है इसके लिए जो मान होता है। ये आप कहोगे भी सर कैसे आया, तो वो आपको ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपके लेवल पर ये चीज़ समझने वाली नहीं है, आप इसको डायरेक्ट रट्टा मार लो, यहाँ पे मैं कहता हूँ, ठीक है।
फिर डी एस कोस थीटा बटा आर स्क्वायर को डी ओमेगा लिखा, एक रट्टा तो यहाँ पे आपको लगाना पड़ेगा। और दूसरा क्या है, दूसरी चीज़ यहाँ पे ये है कि जब आप इस पूरे डी ओमेगा का समाकलन करोगे, ठीक है ना, यहाँ एस मैंने लिखना भूल गया, एस लिखते चलना साथ में आप, जब इसका पूरे का समाकलन करोगे तो ये जो समाकलन है वो phi is equal to K Q तो पड़ा ही है, और इस समाकलन का मान आपके पास आ जाएगा फोर पाई, यानी डी ओमेगा जो कोण है वो तो सिर्फ इतने पृष्ठ के कारण बना है, जो इतना पृष्ठ ही है, और इस पूरे पृष्ठ के कारण कितना कोण बनेगा इस केंद्र ओ बिंदु पर, तो वो कोण देखो पूरा गोलाकार कोण होगा, एक गोला होता है ना जैसे, वैसा बनेगा कि मान लो आप यहाँ पे पृष्ठ ले रहे हो ऐसे, तो वो इस पे ऐसा कोण बनाएगा, ठीक है ना, ऐसा यहाँ पे पृष्ठ ले रहे हो वो ऐसा, तो ऐसे कोण बनते जाएंगे तो सारा जो कोण होगा वो सारा कोण थ्री डी में मतलब एक गोला बन जाएगा। तो एक गोला जो कोण होता है वो पूरा कोण किसके बराबर होता है, फोर पाई स्टेरेडियन के बराबर होता है। अब आप कहोगे भी सर कैसे होता है, तो देखो कैसे होता है, क्योंकि देखो जो सॉलिड एंगल ठोस कोण का जो सूत्र होता है वो होता है क्षेत्रफल, क्षेत्रफल मान लो कि अगर मान लो मैं यहाँ पे गोले के लिए लिख रहा हूँ तो क्षेत्रफल बटा इसकी त्रिज्या स्क्वायर, ये क्या होता है, ठोस कोण यानी ओमेगा का सूत्र होता है ये वाला, ठीक है ना, ये सूत्र नोट कर लेना आप, क्षेत्रफल बटा आर स्क्वायर। तो अब इस पूरे गोले का जो क्षेत्रफल होगा वो इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल होगा, तो वो किसके इक्वल हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर के। गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर और आर स्क्वायर इसके बटा में आ जाएगा, तो आर स्क्वायर से आर स्क्वायर कैंसिल, तो बचेगा आपके पास फोर पाई। मतलब पूरा गोला अपने केंद्र पर कितना कोण बनाता है, ये पूरा जो गोलाकार कोण बनेगा ये कोण फोर पाई के बराबर होता है, ठीक है ना। फोर पाई रेडियन नहीं, स्टे रेडियन के बराबर होगा, क्योंकि ठोस कोण का जो मात्रक होता है वो स्टे रेडियन होता है। तो ये पूरा पृष्ठ एक क्या करेगा, इस ओ बिंदु पर एक गोलाकार कोण बनाएगा और उस गोलाकार कोण का मान क्या हो जाएगा आपके पास, D omega is equal to four pi के बराबर। तो दो चीज़ रटे यहाँ पे ये लगाओगे कि जो डी ओमेगा है वो तो डी कोस थीटा बटा आर स्क्वायर के बराबर है, और डी ओमेगा का जो समाकलन है वो आगे फोर पाई के बराबर होगा, ठीक है ना। अब नेक्स्ट है कि <clears throat> जो आपके पास फाई का मान है वो देखो क्या आ गया, वैसे ये हो गया डेरिवेशन इतना ही था। तो फाई इज इक्वल टू आपके पास आ गया फोर पाई के क्यू, और के का मान यहाँ पे आपको पता है के किसके बराबर होता है, फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट के, तो के की वैल्यू रख दो, देखो फोर पाई का तो फोर पाई पड़ा रहा ये, और इस के की वैल्यू आपने वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नोट रख दी और क्यू का क्यू पड़ा रहा। तो देखो फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास जो आंसर आएगा क्यू बटा एप्सिलॉन नोट। तो आपके पास कूलाम के नियम से क्या आ गया, गाउस का नियम आ गया। कूलाम का नियम आपने कौन सा यूज किया, बल नहीं तीव्रता का सूत्र यूज किया, क्योंकि तीव्रता का सूत्र कूलाम के बल वाले सूत्र से ही आता है।
ठीक है, तो ये आपका टॉपिक था कूलाम के नियम से गाउस के नियम का क्या है, सत्यापन है, और अपने एक कूलाम का, सॉरी इसमें गाउस का नियम पड़ा है। तो अपनी तरफ, अपनी तरफ से मैंने अच्छे तरीके से समझाने की ट्राई किया। अब आप इसको जितनी बार रिवाइज़ करोगे उतनी बार ही चीज़ पक्की होगी आपके, और जो आपको मैंने रट्टे वाली चीज़ें बताई हैं वो आपको रट्टा लगाना ही पड़ेगा। थोड़ा बहुत रीज़न देने की मैंने कोशिश की है, लेकिन अगर नहीं याद होता तो भी मैं इस टॉपिक में स्पेशली आपको कह रहा हूँ, देखो फिजिक्स वैसे रट्टे से याद नहीं होती, लेकिन इस टॉपिक में आपको लगाना पड़ेगा, मजबूरी है आपकी। ठीक है, तो अब नेक्स्ट जो इसमें टॉपिक है वो डेरिवेशन स्टार्ट हो जाएंगे। थ्योरी इतनी थी इस चैप्टर में, और कई स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर न्यूमेरिकल, तो न्यूमेरिकल भी अपने discuss कर लेंगे थोड़ा सा, यानी कि अपने डेरिवेशन तो करें एक दो न्यूमेरिकल। अभी इस जो इतना चैप्टर आपको करवाया इसमें तो बहुत ही कम कवर हो रहे हैं, थोड़ा सा चैप्टर और कर लेने तो दो तीन टॉपिक फिर न्यूमेरिकल discuss कर लेंगे। तब तक के लिए thank you, have a nice day. अपनी तैयारी जारी रखिए और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।